हाय फ्रेंड्स, मैं KUMAR DHANJIT SINGH। मैं आप सभी को इस वीडियो में SSC GD previous year जो 2019 में एग्जाम हुआ था उसमें से MATH का ये पार्ट 15 वीडियो आप लोगों के सामने एक प्रैक्टिस सेट के रूप में प्रस्तुत कर रहा हूँ। इस पार्ट में मैं 15 फरवरी 2019 को शिफ्ट 3 में जो भी MATH के 25 प्रश्न पूछे गए हैं उन सभी प्रश्नों को कवर करने की कोशिश करूँगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले बोल दूँ कि वीडियो अगर लंबा लगे तो प्लीज़ प्लेबैक स्पीड बढ़ा करके देख लीजिएगा, बट वीडियो को बीच में स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि अब जो भी क्वेश्चन आ रहे हैं तो क्वेश्चन थोड़ा सा लेवल उसका मतलब सोचने लॉजिक मतलब थोड़ा ऐड कर दिया है, ठीक है, मतलब सोचने पे आप लोग क्वेश्चन मजबूर कर देगा, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन को हम देखते हैं। आज का पहला प्रश्न, एक कक्षा में सभी छात्रों का औसत वजन पैंतालीस दशमलव पाँच के जी था, बाद में चौवालीस दशमलव छः के जी, तैंतालीस दशमलव छः चार के जी, चौवालीस के जी, पैंतालीस दशमलव पाँच के जी और तैंतालीस दशमलव पाँच के जी वजन वाले पाँच छात्रों ने कक्षा छोड़ दिया। परिणाम स्वरूप शेष छात्रों का औसत वजन जब पाँच छात्र निकल गए तो 500 ग्राम घट गया। शुरू में कक्षा में छात्रों की संख्या क्या थी यह निकालना है। तो चलिए हम इसका सोल्यूशन करते हैं। हम मान लेते हैं कि शुरू में कक्षा में छात्रों की संख्या कितनी थी, तो एक्स थी। तो सभी छात्रों की औसत वजन की कितना दिया है, तो पैंतालीस दशमलव पाँच के जी। तो औसत वजन पैंतालीस दशमलव पाँच के जी, ठीक है। तो इसमें हम क्या करेंगे, एक से गुणा कर देंगे तो क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा औसत वजन टोटल छात्रों मान लिए कुल छात्र कितने थे, एक्स थे, ठीक है, शुरू में तो हो गया पैंतालीस दशमलव पाँच एक्स। और देखिए अब बोल रहा है कि पाँच छात्र ने कक्षा छोड़ दिया, जो कि पाँचों छात्रों का यहाँ पे वजन दिया गया है, ठीक है, चौवालीस दशमलव छः मतलब तो पाँचों छात्र का हम वजन इसमें से क्या करेंगे, देखिए पहले से पैंतालीस मतलब पहले से एक छात्र थे उन लोगों का औसत वजन पैंतालीस दशमलव पाँच के जी, और पाँच छात्र निकल गए हैं, पाँचों छात्रों का यहाँ पे वजन दिया गया है, ठीक है। तो ये वजन सब जब ऐड करेंगे आप तो यहाँ पे आएगा आपको दो सौ इक्कीस आ जाएगा, ठीक है, दो सौ इक्कीस के जी। अब आगे देखिए तो ये क्या कह रहा है कि इस छात्रों को मतलब निकल गए हैं तो दो सौ इक्कीस के जी इसमें से घट जाएगा, टोटल औसत में से दो सौ इक्कीस के जी बराबर। आगे क्या बोल रहा है कि परिणाम स्वरूप शेष छात्रों का औसत वजन 500 ग्राम बढ़ जाता है। अब देखिए पहले कितना था, तो अब पहले शेष छात्र है तो टोटल छात्र कितने थे, एक से कितने छात्र निकल गए, पाँच छात्र, तो पाँच यहाँ पे घटा देंगे। अब औसत वजन कितना हो जाता है, तो 500 ग्राम बढ़ जाता है। तो पहले पैंतालीस दशमलव पाँच के जी था, तो अब क्या हो जाएगा, 500 ग्राम और बढ़ गया तो कितना हो जाएगा, छियालीस के जी, ठीक है। चलिए अब यहाँ से हम एक्स को मान निकालेंगे। अब देखिए जब इधर करेंगे तो छियालीस एक्स में करेंगे तो छियालीस एक्स हो जाएगा, यहाँ पे छियालीस से पाँच में गुणा करेंगे तो दो सौ तीस आ जाएगा, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पैंतालीस दशमलव पाँच एक्स है तो पैंतालीस दशमलव पाँच एक्स इसको रहने देते हैं, माइनस दो सौ इक्कीस, ठीक है।
तो देखिए अब पैंतालीस दशमलव पाँच एक्स में से अगर ये देखिए जब पैंतालीस दशमलव पाँच को उधर भेजेंगे तो क्या हो जाएगा, पैंतालीस दशमलव पाँच एक्स माइनस सॉरी दो सौ सॉरी छियालीस एक्स माइनस पैंतालीस दशमलव पाँच एक्स, तो क्या हो जाए बचेगा, पैंता दशमलव पाँच एक्स बचेगा बराबर। अब देखिए जब दो सौ तीस में से दो सौ इक्कीस को मतलब उधर करेंगे तो प्लस में जाएगा, तो ठीक है, तो क्या हो जाएगा, नौ हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए पॉइंट, अब यहाँ से एक्स का मान निकाल लीजिए, तो यहाँ पे क्या कर देंगे, नौ बटा में पाँच, दशमलव था, दशमलव हटेगा तो ऊपर क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा, तो पाँच से दो बार में दस कट जाएगा तो क्या आ जाएगा, अट्ठारह। एक्स बराबर क्या आ गया, अट्ठारह। एक्स क्या था, तो यही तो शुरू में छात्र कक्षा के छात्रों की संख्या था, तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा, ऑप्शन तीन। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न, एक मिश्र धातु एक्स में वजन के अनुसार तांबा और टीन का अनुपात सात अनुपात तीन है और मिश्र धातु वाई में तांबा और टीन का अनुपात तीन अनुपात दो है, मतलब अनुपात में है। एक्स और वाई का अनुपात चार अनुपात एक है और मिश्र धातु जेड बनाने के लिए पिघलाया जाता है, ठीक है। तो मिश्र धातु जेड में तांबा का प्रतिशत क्या है, चलिए इसका सोल्यूशन हम करते हैं। तो पहले एक्स में कितना था, तो सात अनुपात तीन था, तो सात अनुपात तीन यहाँ पे लिख लेंगे। उसके बाद क्या बोल रहा है, वाई धातु में कितना था, तीन अनुपात दो था, ठीक है। देखिए पहला वाला जो है तांबा हो जाएगा, ये तांबा हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, टीन हो जाएगा, टीन, ठीक है। ये क्या है, टीन है। उसी तरह इसमें भी ये, ये तांबा है और ये टीन है। अब क्या कर रहा है कि अगले जो मिलाया जा रहा है एक्स और वाई का अनुपात कितना है, दोनों का अनुपात तो चार अनुपात एक है, ठीक है। आगे प्रश्न बोल रहा है कि जेड के लिए पिघलाया जाता है, तो चलिए हम इसका आगे करते हैं। तो देखिए आप लोगों को इसमें ऐसा मल्टीपल करना है कि जो कि सबसे मतलब कट जाए, जैसे सात तीन दस से कटे और तीन दो पाँच से भी कटे, चार एक पाँच से भी कटे, ठीक है। तो उसमें हम मान लीजिए यहाँ पे हम बीस से गुणा कर देते हैं, ठीक है। आप दस से भी गुणा कर सकते हैं और या बीस से भी, ठीक है। तो यहाँ पर हम बीस से गुणा कर देते हैं, दोनों तरफ कोई अंतर नहीं पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि जो सबसे कटने लगा। अब देखिए इसमें तो ये अब कितना हो जाएगा, अस्सी अनुपात बीस हो जाएगा, ठीक है। इसको क्या लिख दिए हम, अस्सी अनुपात बीस में, ठीक है, जेड बनाने के लिए। अब देखिए इसमें क्या किसका पूछ रहा है, तो जेड जेड में तांबा का प्रतिशत, तो जब तांबा पूछेगा तो हम तांबा को ही लेंगे, ठीक है। तो अस्सी में, अस्सी अनुपात में तांबा का, तो तांबा कितना है, सात है, सात बटा में दस कितना हो जाएगा, दस आठ अस्सी। तो अब इसमें सात आठ छप्पन हो जाएगा। जब छप्पन तांबा हो जाएगा तो टीन कितना हो जाएगा, तो यहाँ पे बचेगा आपका कितना, चौबीस, ठीक है, चौबीस बचेगा। तो ये क्या हो गया, ये ये तांबा है और ये है टीन, ठीक है।
छप्पन, छप्पन ये हो गया इसमें पहले वाला में क्या हो गया, छप पहला अनुपात वाला में तो छप्पन हो गया तांबा और तीन हो गया चौबीस। आगे देखिए दूसरा में वैसे ही कितना है ये बीस है, तो बीस में कितना है तांबा तो तीन है, टोटल कितना था तो पाँच था, तो पाँच चौके बीस, चार तिहाई बारह, तांबा इसमें बारह और टीन कितना हो जाएगा तो आठ हो जाएगा। टोटल तांबा कितना हो जाएगा जेड धातु के लिए तो छप्पन बारह अड़सठ बटा में चौबीस आठ बत्तीस, ये बत्तीस हो गया टीन। अब आगे क्या पूछ रहा था, परसेंटेज में पूछ रहा था, ठीक है। तो टोटल कितना यहाँ पे हुआ है, टोटल सौ है, ठीक है, और तांबा कितना है अड़सठ है, तो अड़सठ है किसमें, अड़सठ, अड़सठ है सौ में, तो अड़सठ बटा सौ इंटू सौ कर देंगे तो परसेंटेज हो जाएगा, सौ से सौ कैंसिल तो क्या आ जाएगा अड़सठ परसेंट तांबा हो जाएगा, ऑप्शन तीन। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है आरोही क्रम में व्यवस्थित, ये आरोही क्रम में दिया गया है मतलब शेडिंग ऑर्डर में, ठीक है। आगे बोल रहा है कि ये संख्या दिया गया, कितनी संख्या है तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस संख्या दिया गया है। इसका माध्यिका चौबीस है, तो डेटा का माध्य क्या होगा, माध्य मतलब औसत क्या होगा पूछ रहा है, ठीक है। तो अब देखिए अब माध्यिका बराबर दिया है चौबीस, माध्यिका बराबर क्या होता है तो बीच वाली संख्या, अगर ये देखिए दस है यानी इवन नंबर में है, तो इवन नंबर में है तो हम क्या करेंगे बीच वाली संख्या दो ले लेंगे, पीछे आगे से चार छोड़ देंगे और पीछे से भी चार को छोड़ देंगे। तो बीच में अगर आप देखेंगे तो क्या बचा हुआ है एक्स प्लस दो और एक्स प्लस चार, तो हम निकाल लेते हैं एक्स प्लस दो प्लस एक्स प्लस चार, दोनों संख्याओं को जोड़ करके बटा में दो किया जाता है, ठीक है। माध्यिका बराबर बराबर कितना दिया है चौबीस दिया है, ठीक है। जब यहाँ करेंगे तो देखिए टू एक्स प्लस छः, टू एक्स प्लस छः बराबर कितना आ जाएगा चौबीस दूना के अड़तालीस, और छः उधर जाएगा तो घटेगा तो कितना हो जाएगा तो बयालीस बच जाएगा, ठीक है। टू एक्स बराबर बयालीस, टू एक्स बराबर बयालीस हो जाएगा। जब यहाँ पे देखिए छः इधर से चल जाएगा उधर तो टू एक्स बराबर क्या हो गया बयालीस हो जाएगा। यहाँ पे टोटल क्या हो जाएगा तो टोटल हो जाएगा बयालीस, और दो से ये कितना बार में कट जाएगा इक्कीस बार में, तो इसलिए एक्स का मान कितना आ जाएगा इक्कीस आ जाएगा। तो इक्कीस जब आ जाएगा एक्स का मान तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे संख्या क्या हो जाएगा तो यहाँ पे संख्या आपको हो जाएगा इक्कीस अदू तेईस हो जाएगा, और यहाँ पे इक्कीस चार पच्चीस हो जाएगा। अब माध्य निकालना है तो सभी संख्याओं को जोड़ दीजिएगा, ठीक है, दस ग्यारह तेरह सत्रह अब तेईस, अब इसको नहीं लेना है, इसके जगह पर तेईस हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि एक्स का मान आ गया है इक्कीस और दो यहाँ पर दिया था एक एक्स प्लस दो दिया था तो क्या रख देंगे तेईस रख देंगे, एक्स प्लस चार तो इक्कीस प्लस चार यानी पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ एक्स प्लस दो नहीं लेना है, एक्स प्लस चार नहीं लेना है। अब सभी को आप जोड़ करके बटा में दस कर देना है, ठीक है। सबको आप जोड़ेंगे अगर तो दो सौ इकतालीस आ जाएगा, बटा में दस कर देंगे तो क्या हो जाएगा चौबीस दशमलव एक आ जाएगा, ये क्या हो जाएगा माध्य हो जाएगा, ऑप्शन तीन। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, क्योंकि माध्य बराबर फॉर्मूला होता है आपको संख्याओं का योग, माध्य हो या औसत हो, संख्याओं का योग बटा में संख्याओं की संख्या, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है तैंतीस सौ बानवे मतलब तीन हज़ार तीन सौ बानवे का एक राशि, मतलब तीन हज़ार तीन सौ बानवे रुपया का एक राशि ए बी सी और डी के बीच विभाजित किया जाता है।
ए बी के हिस्से का अनुपात दिया है, मतलब ए बी और बी सी और सी डी का हिस्से का अनुपात दिया है, ठीक है। चार गो बांटा गया है, टोटल कितना है तैंतीस सौ बानवे। कितने में बांटा गया है तो ए ए बी सी डी, ठीक है, चार लोगों में बांटा गया है। ए बी का अनुपात कितना दिया है, दो अनुपात दो अनुपात पाँच दिया है, दो अनुपात पाँच यहाँ पे लिख लेंगे। बी सी का तीन सात, तो हम यहाँ पर नीचे लाइन में अब लिख लेंगे तीन सात। सी डी का कितना दिया है तो देखेंगे यहाँ पे तो पाँच आठ दिया है, ठीक है। तो आप लोग इसमें क्या मैंने सिखाया था, जिसके सटे हुए संख्या मतलब उसी लाइन में, और जो गैपिंग है, जैसे यहाँ पे गैपिंग है, यहाँ पे गैपिंग है और यहाँ पे गैपिंग है, ठीक है। तो इन दोनों जगह पर क्या हो जाएगा, ठीक उसके बगल वाली संख्या लिखी जाएगी। तो बगल में यहाँ पे क्या है, पाँच है और यहाँ पे भी पाँच है। अब इसके बगल में यहाँ पे क्या है, तो यहाँ पे सात है, इस लाइन में सात हो जाएगा। अब इधर आएंगे तो क्या है बाकी है, तीन हो जाएगा, ठीक है। अब इधर आएंगे तो देखिए पाँच हो जाएगा, यहाँ पे भी पाँच हो जाएगा। अब देखिए पाँच चारों में है तो इसलिए क्या कर देंगे हम, इस अगर आप नहीं इससे करना चाहते हैं तो इसको मल्टीप्लाई करना है सब में, ठीक है। तो मल्टीप्लाई करेंगे तो ये तो रेशियो में आएगा सब, ठीक है। जो भी कटाने लायक है तो यहीं से कटा देते हैं, पाँच से पाँच, इस चारों में पाँच कॉमन है तो इसलिए काट देंगे, ठीक है, कट गया। अब क्या बचा, तो दो तिहाई छः रेशियो पाँच तिहाई पंद्रह रेशियो सात पच्चे पैंतीस आठ सत्ते छप्पन, ठीक है। तो इन टोटल को जब जोड़ेंगे, टोटल अनुपात को, तो इतना दिया है तैंतीस सौ बानवे। अब देखिए टोटल अनुपात को जब जोड़ देंगे तो देखिए एक सौ बारह आ जाएगा, ठीक है, एक सौ बारह। तो हम एक सौ बारह से डिवाइड दे देंगे तो एक हिस्सा आ जाएगा। इसमें पूछ का रहा है सी का हिस्सा, तो एक हिस्सा अब यहाँ पर सिक्स से हम गुणा कर देंगे तो कितना है पैंतीस, ठीक है। हम इसको मिटाने जा रहे हैं तो ये आप लोग लिख लीजिएगा, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, यहाँ पे जगह नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर मिटा दिए यहाँ पे जैसा कि, तो देखिए ये तो एक हिस्सा आ जाएगा तैंतीस सौ बानवे बटा बारह टोटल हिस्सा हो गया। और सी का पूछ रहा था तो सी का कितना हिस्सा है, पैंतीस है। अब देखिए इससे हम डिवाइड जब यहाँ करेंगे तो सात, सात से पाँच बार में कट जाएगा ये, और सात से ये सात एकम सात और सात छः बयालीस, सोलह बार में। सोलह से जब इसको काटेंगे आप तो सोलह दूना के बत्तीस, एक बचा सोलह एकम सोलह, तीन बचा सोलह दूना के बत्तीस, दो सौ बारह पाँच, दो सौ बारह इंटू पाँच आ जाएगा, ठीक है। दो सौ बारह से पाँच में गुणा करेंगे तो बारह पच्चीस साठ और दो पचे दस, तो यहाँ पर सी का हिस्सा कितना आ जाएगा दस साठ। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन चार। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। एक और बात, ये मत निकालना लगिए एक सौ बारह से तैंतीस सौ बानवे मत कटाने लगिएगा, क्योंकि कटेगा नहीं तो आप लोग थोड़ा सा मिस यूज होइएगा, ठीक है। डायरेक्ट जो दिया है उसको लिख लीजिए, उसके बाद जाकर कटा कटुतम करते रहिए, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न ये दिया गया है आपको, चार्ट दिया गया है, इसमें पूछ रहा है कि शहर डी, देखिए इसमें ये वाला है जो लाइन है पहला रो, ये शहर का है, इसमें उम्मीदवारों की संख्या दिया गया है, इसमें दिया गया उत्तीर्ण और अनुत्तीर्ण छात्रों का अनुपात दिया गया है, ठीक है। अब आगे देखिए क्या बोल रहा है, शहर डी से, शहर डी यहाँ पे दिया गया है, ठीक है, शहर डी से परीक्षा देने वाले उम्मीदवारों की संख्या शहर ए और बी में अनुत्तीर्ण, शहर ए और बी में अनुत्तीर्ण उम्मीदवारों की संख्या का कितना प्रतिशत है। चलिए हम यहाँ सोल्यूशन इसका करते हैं। शहर डी में टोटल विद्यार्थी कितने हैं, तो शहर डी में टोटल का बोल रहा है तो डी में कितना है, इक्यासी है, ठीक है।
आगे देखिए ए और बी में अनुत्तीर्ण उम्मीदवार, तो ए और बी में कितने, देखिए तो टोटल अनुपात ए और बी देखेंगे यहाँ पे तो पचहत्तर, टोटल संख्या पचहत्तर है उम्मीदवारों की संख्या, इसमें फेल अनुत्तीर्ण मतलब फेल, ठीक है, फेल कितने हुए हैं तो दो अनुपात में हुए हैं, पाँच अनुपात में बटा गया है, तो पाँच अनुपात बराबर पचहत्तर, ठीक है, यहाँ पे पाँच अनुपात बराबर पचहत्तर हो जाएगा, तो एक अनुपात बराबर कितना होगा, पंद्रह हो जाएगा। अब पंद्रह इंटू अब कितना फेल कितना हुआ है दो अनुपात में, तो कितना हो जाएगा तीस हो जाएगा। तो ए में फेल ए प्लस ई कर देंगे यहाँ पे, अरे सॉरी ए प्लस बी कर देंगे यहाँ पे, ठीक है, ए प्लस बी, तो यहाँ पे कितना है, ए में कितना फेल हुआ तो तीस। अब देखिए बी में, बी में भी देखिए सोलह अनुपात पंद्रह मतलब इकतीस अनुपात में बटा गया, इकतीस अनुपात बराबर दिया है एक सौ चौबीस, तो एक अनुपात बराबर कितना हो जाएगा इकतीस बराबर एक सौ चौबीस, तो एक बराबर चार नहीं हो जाएगा, ठीक है, एक बराबर चार। अब फेल कितना है पंद्रह अनुपात में, तो पंद्रह से कर देंगे तो साठ हो जाएगा, तो तीस प्लस साठ मतलब ए प्लस बी में मिला करके टोटल कितने फेल हैं, नब्बे फेल हैं। यहाँ पे हमारा संख्या आ गया, ठीक है, कि डी में टोटल विद्यार्थी कितना है इक्यासी है, और ए और बी दोनों मिलाकर कितने छात्र फेल हैं तो नब्बे छात्र फेल हैं। आगे प्रश्न क्या बोल रहा है कि डी से परीक्षा देने वाले छात्रों की संख्या, डी में जो परीक्षा छात्र देने वाले छात्र हैं इक्यासी, तो इक्यासी का शहरों ए और बी में अनुत्तीर्ण उम्मीदवारों की कुल संख्या का मतलब इसका, ठीक है, कुल संख्या का जो ए और बी में फेल हैं उसका कितना प्रतिशत है, यानी नब्बे का एक्स परसेंट, ठीक है, नब्बे का एक कितना मतलब एक्स परसेंट बराबर इक्यासी। तो यहाँ से करेंगे तो एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, नौ से नौ बार में, तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा, एक्स बराबर आ जाएगा नाइन्टी परसेंट। यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न, एक व्यक्ति एक निश्चित मूल्य पर एक सामग्री बेचता है, यदि उसे उस मूल्य के अस्सी परसेंट पर बेचकर सोलह परसेंट का नुकसान हुआ तो उसका लाभ प्रतिशत क्या है। चलिए इसका सोल्यूशन करते हैं। इसका सोल्यूशन आप दो तरह से कर सकते हैं, ठीक है, या तो आप एक्स मानकर भी बना सकते हैं या जो मैं फार्मूला बताता हूँ उस पर भी बना सकते हैं, ठीक है, दोनों तरह से बना सकते हैं। तो चलिए अपना वाला बता देता हूँ। तो यहाँ पे आपको क्या रखना है, मान लेते हैं सी पी सौ है, तो फार्मूला बताया था सी पी इंटू सौ प्लस लाभ, सौ प्लस या माइनस लाभ या हानि। तो जब प्लस कब होगा तो लाभ होगा तब, ठीक है, हानि कब होगा, सॉरी माइनस कब होगा, जब हानि होगा। तो यहाँ नुकसान हो रहा है सोलह परसेंट का, तो यानी क्या हो रहा है, ये हानि हो रहा है, ठीक है। सौ माइनस सोलह करेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पे चौरासी हो जाएगा। बटा में देखिए उसे उस मूल्य के अस्सी परसेंट पर बेचकर, मतलब कितना छूट दे रहा है, बीस परसेंट छोड़ दे रहा है, तो कितना हो जाएगा, अस्सी का अस्सी हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। सौ माइनस बीस करेंगे तो अस्सी हो जाएगा, जीरो से जीरो कैंसिल, और हो जाएगा दो चौके आठ, इक्कीस चौके चौरासी, और दो से कट जाएगा पाँच बार में, तो कितना आ जाएगा एक सौ पाँच रुपया, ठीक है। अब आगे क्या बोल रहा है कि उसका लाभ प्रतिशत क्या है। पहले तो आप माने थे हमने कि क्रय मूल्य मान लीजिए सौ रुपया में खरीदा था, ठीक है, मैंने यहाँ माना हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो अब बेचा कितना में, एक सौ पाँच रुपया में, तो कितना रुपया लाभ हुआ, पाँच रुपया लाभ हुआ, कितने पे, सौ पर, तो यही हो गया पाँच परसेंट, ठीक है।
यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन दो। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यह आप ऐसे भी बना सकते थे, ठीक है। मान लेते हैं हम क्रय मूल्य एक रुपया था, ठीक है, क्रय मूल्य एक रुपया था, उसे अस्सी परसेंट पर बेचकर तो एक्स का अस्सी परसेंट बटा में सौ बराबर बोल रहा है कि सोलह परसेंट नहीं, सोलह परसेंट का नुकसान हुआ है, तो मतलब एक से पर जो नुकसान होगा तो कितना हो जाएगा, वो टोटल कितना मिलेगा, टोटल मान लीजिए आपको सौ माने हैं तो कितना हो जाएगा, चौरासी बटा में सौ हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे भी जो सौ से सौ कैंसिल हो जाएगा। और यहाँ देखिए सी पी यहाँ पे तो आपको मान लेते हैं सौ, ठीक है, तो यहाँ पे भी अगर ऐसे भी करेंगे आप तो वही आ जाएगा, ठीक है, यहाँ पे भी एक सौ पाँच आ जाएगा। सौ रुपया में खरीदे हैं, एक सौ पाँच रुपये में बेचे तो पाँच रुपया लाभ हुआ है सौ रुपये पर, तो इसलिए पाँच परसेंट हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न, तेरह संख्याओं का औसत पैंसठ है, पहली तीन संख्याओं का औसत तिरसठ है और बाकी संख्याओं का जो है पता नहीं क्या लिखा हुआ है, टाइपिंग मिस्टेक हो गया है, चौंसठ दशमलव पाँच है। तो ग्यारहवीं संख्या बारहवीं संख्या से दो अधिक है, लेकिन तेरहवीं संख्या से दो दशमलव पाँच कम है, तो ग्यारहवीं और बारहवीं संख्या का औसत क्या होगा। अब देखिए तेरह संख्याओं का कितना था, पैंसठ, तो पैंसठ हमने लिख लिया टोटल बराबर। अब देखिए आगे क्या बोल रहा है कि पहली तीन संख्याओं का तिरसठ है, तो तिरसठ इंटू तीन कर दिए प्लस, और बाकी का चौंसठ दशमलव पाँच, तो बाकी का औसत ये मान लेते हैं, तो बाकी का कितना हो जाएगा, छः सौ पैंतालीस हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ से क्या होता है, तो यहाँ से ये क्वेश्चन आपको गलत हो जाएगा, मतलब ये क्वेश्चन गलत हो रहा है क्योंकि पहले ही तीन संख्या का तिरसठ है, ठीक है, तो तीन संख्या का तिरसठ और टोटल का छः सौ पैंतालीस हो गया, तो दोनों का ये जोड़ देंगे अगर ग्यारहवीं बारहवीं तेरहवीं वो सब छोड़ दीजिए, अगर हम ये दस संख्या का इधर तीन संख्या का दिए गया तिरसठ, ठीक है, तो तिरसठ यहाँ अगर करेंगे तो तीन के नौ छः तिरी अठारह एक सौ नवासी हो जाएगा प्लस छः सौ पैंतालीस, मतलब इन दोनों के जोड़ने पे इसके बराबर आना चाहिए पैंसठ इंटू तेरह के, जैसे तेरह पाँच पैंसठ, तेरह छः अठहत्तर, अठहत्तर अच्छा चौरासी, मतलब आठ सौ पैंतालीस आना चाहिए, बट आप जोड़ेंगे यहाँ पे तो आठ सौ चौंतीस ही आएगा, इसलिए क्वेश्चन ये क्या है, इस क्वेश्चन में ज़्यादा फॉल्ट है, ठीक है। अब आप बोलेंगे इस प्रश्न को दिया क्यों आपने, तो आप लोगों को भी क्वेश्चन थोड़ा सा पढ़ते समय आपको ध्यान देना है, वहाँ पे भी एग्जाम हॉल में भी क्वेश्चन को आप छोड़ना है, ठीक है, जो गलत है उसको छोड़ देना है, आप उसमें कोई भी टिक करके आ जाइएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, नहीं तो अगर कोई चाहता है कि बना सकते हैं तो बना करके आप मेरे को व्हाट्सएप पर भेज सकते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है, बिरासी किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से चलने वाली एक मिनी बस का चालक उससे उससे मतलब अपने से डेढ़ सौ मीटर आगे एक मोटरसाइकिल देखता है। बीस सेकेंड बाद मोटरसाइकिल बस के सौ मीटर पीछे था, मतलब बीस सेकंड के बाद जब देखता है तो क्या है, सौ मीटर पीछे मोटरसाइकिल हो गया। तो मोटरसाइकिल की गति क्या है, तो चलिए हम इसका सोल्यूशन करते हैं, ठीक है। अब देखिए हम ये निकालेंगे तो अगर टोटल दूरी देखेंगे यहाँ पे तो देखिए ये कितना था, पहले डेढ़ सौ मीटर आगे था और फिर सौ मीटर पीछे, तो टोटल दूरी कितना हो जाएगा, ढाई सौ मीटर। और इस ढाई सौ मीटर को कितने में तय किया है वो, तो कितना हो जाएगा, बीस सेकेंड में, ठीक है, बीस सेकेंड में, मीटर में है, यहाँ पे किलोमीटर आवर दिया है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं आप बिरासी किलोमीटर आवर दिया है, इसलिए हम इसको भी किलोमीटर आवर में करेंगे। तो अठारह बटा पाँच से हम यहाँ पे गुणा कर देंगे, ठीक है। तो ये जीरो से जीरो कैंसिल, पाँच से पाँच बार में ये चला जाएगा और दो से नौ बार में कितना हो जाएगा, नौ पचे पैंतालीस किलोमीटर पर आवर। मतलब कि अब देखिए तिरासी किलोमीटर यहाँ पे आ जाएगा, अरे सॉरी पैंतालीस किलोमीटर। अब देखिए बस कितना था, बिरासी किलोमीटर पर स्पीड से जा रहा था, और टोटल इन दोनों के बीच में जो बीस सेकंड में जो चला है वही अंतर हो गया है। तो बीस सेकंड में कितना चला गया है, पैंतालीस किलोमीटर। तो पैंतालीस किलोमीटर चला गया तो अंतर कितना हुआ यहाँ पे, तो यहाँ पे जोड़ ली घटा लीजिए, यहाँ से जब घटाएंगे तो बारह में से पाँच गया सात बचेगा, और ये सात में से चार जाएगा तीन बचेगा, तो सैंतीस किलोमीटर यानी बिरासी किलोमीटर, मतलब इसके क्या है पैंतालीस किलोमीटर, मतलब ये दोनों के बीच में अंतर है। तो ये बिरासी से जा रहा है तो ये किससे जाएगा, सैंतीस से जाएगा। यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन दो। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है नौ परसेंट प्रति वर्ष साधारण ब्याज पर ढाई वर्षों में दो दो पूर्णांक एक बटा दो वर्षों में एक निश्चित राशि ग्यारह हज़ार सात सौ साठ रुपया, ठीक है, ग्यारह हज़ार सात सौ साठ रुपया के बराबर होता है। प्रति वर्ष पंद्रह परसेंट पर चार पूर्णांक दो बटा पाँच वर्ष के लिए सामान्य राशि पर साधारण ब्याज क्या होगा। चलिए इसका सोल्यूशन हम करते हैं। तो ये क्या दिया है, मिश्रधन दिया है, तो मान लेते हैं मूलधन एक्स है, ठीक है। साधारण ब्याज का फॉर्मूला क्या होता है, मूलधन और मिश्रधन, ये दिया क्या दिया, मिश्रधन दिया है, तो मतलब क्या, मूलधन प्लस उसका ब्याज। तो मूलधन अब देखिए मूलधन मान लिया एक्स, साधारण ब्याज का फॉर्मूला क्या होता है, तो मूलधन इंटू समय, समय कितना दिया ढाई वर्ष, यानी दो दूना चार एक पाँच बटा में दो वर्ष, पाँच बटा में दो, दो वर्ष इंटू समय हो गया, दर कितना दिया है तो नौ परसेंट बटा में सौ कर देंगे, ठीक है। और बराबर कितना दिया है ग्यारह हज़ार सात सौ साठ रुपया। अब इसको हम सोल्यूशन करेंगे। जब आप सोल्यूशन करेंगे तो देखिए यहाँ पे दो सौ हो जाएगा, दो सौ, और यहाँ एक्स करेंगे तो दो सौ एक्स और प्लस नौ पच्चीस पैंतालीस एक्स, तो कितना हो जाएगा दो सौ पैंतालीस एक्स बटा में दो सौ बराबर कितना आ जाएगा ग्यारह हज़ार सात सौ साठ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जब कटाएंगे तो ये कट जाएगा चालीस, पाँच से चालीस बार में, और ये कट जाएगा आपको उनचास बार में, ठीक है, उनचास पचे मतलब नौ पचे पैंतालीस, चार पचे बीस, चार चौबीस, ठीक है। अब देखिए और उनचास से ये कट जाएगा आपको चौबीस बार में, ग्यारह सौ छिहत्तर, और जीरो बैठा देंगे तो दो सौ चालीस बार में कट जाएगा, ठीक है। अब देखिए तो एक्स बराबर यहाँ से कितना आ जाएगा, मतलब मूलधन कितना आ जाएगा, चौबीस चौके छियानवे दो जीरो, मतलब छियानवे सौ, ठीक है। तो यहाँ पे मूलधन मेरा निकल गया छियानवे सौ, मूलधन छियानवे सौ। अब क्या पूछ रहा है आगे, तो प्रति वर्ष पंद्रह परसेंट पर साढ़े मतलब चार पूर्णांक चार पाँच बीस दो बाईस बाईस बटा पाँच वर्ष के लिए समान राशि पर साधारण ब्याज। तो छियानवे सौ मूलधन हो गया तो हम छियानवे सौ यहाँ लिख लेंगे छियानवे सौ। अब छियानवे सौ पर पूछ रहा है पंद्रह परसेंट के दर से कितना दिन टाइम दे रहा है, तो चार पाँच बीस है दो बाईस बटा में पाँच, बाईस बटा पाँच लिख दिए, साढ़ा में एक फार्मूला यहाँ पर लग गया, ठीक है। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, पाँच से ये कट जाएगा तीन बार में। जब यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे तो बाईस बाईस तीन छाछठ, छाछठ टू छियानवे, ठीक है। जब करेंगे गुणा तो आपको आ जाएगा तिरसठ सौ छत्तीस, आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा छः हज़ार तीन सौ छत्तीस रुपया। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न बोडमास से इसका मान पूछ रहा है, ठीक है। ये दिया है और ये डिवाइड मतलब ये दिया है, इसका मान बराबर दिया है सात बटा के, सात प्लस के के बराबर के का मान पूछ रहा है, ठीक है। चलिए हम इसका सोल्यूशन करते हैं। अगर देखिए इसी में हम पहले कर लेते हैं, यहाँ डिवाइड दिया है मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, पंद्रह बटा में आठ हो जाएगा, ठीक है। तीन से कटना बार में कट जाएगा, पाँच बार में कट जाएगा, दो से ये चार बार में कट जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, अब देखिए आगे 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 देखिए यहाँ से का हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा यहाँ पे, और दो से ये दस बार में कट जाएगा, ठीक है। आगे देखिए तो यहाँ पे देखिए डिवाइड दिया है तो इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे, तो पाँच चौके बीस, एक इक्कीस बटा में चार था, तो यहाँ क्या कर देंगे हम, चार बटा में इक्कीस हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ सात से कट जाएगा ये, सात से तीन बार में, ठीक है, और चार से ये दो बार में। तो यहाँ पे क्या होगा, अब देखिए सात से ये तीन बार में कैंसिल और चार से ये दो बार में, सात पचे पैंतीस, एक छत्तीस बटा में पाँच यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है, छत्तीस बटा में पाँच। अब आगे देखिए यहाँ पे क्या बचा है, तो ऊपर बचा है एक बटा में छः, क्योंकि दो तीन छः यहाँ से हो जाएगा। आगे सॉरी देखिए यहाँ पे भी अभी कटेगा, ठीक है, यहाँ पे देखिए छः दो तीन छः, छः से छः बार में कट जाएगा, तो यहाँ क्या बचेगा, छः, सिर्फ क्या बचेगा, तो यहाँ पे, तो यहाँ पे बचेगा छः, और नीचे देखिए यहाँ पे पाँच बचा हुआ है, तो छः बटा में पाँच माइनस इधर क्या बचा था, ऊपर एक नीचे दस। अब देखिए इसका पहले हम सोल्यूशन कर लेते हैं पहले, तो यहाँ पे करेंगे तो देखिए यहाँ एलसीएम निकालेंगे जब, तो पाँच दस का एलसीएम हो जाएगा दस, और ये हो जाएगा बारह माइनस एक, तो ग्यारह बटा में दस, ठीक है। तो इस टोटल का वैल्यू क्या आ गया मेरा, ग्यारह, ग्यारह बटा में दस आ गया, ठीक है। तो इस टोटल का वैल्यू मेरे को क्या आया था, ग्यारह बटा दस, ग्यारह बाई दस लिख लिए, ठीक है। आगे देखिए इसका वैल्यू हम देख लेते हैं, तो यहाँ से देखिए यहाँ पे भी बनाया था मैंने, यहाँ क्या हो जाएगा पंद्रह बटा में आठ हो जाएगा, तो दो से ये कट जाएगा चार बार में और तीन से कट जाएगा ये पाँच बार में। आगे देखिए ये क्या हो जाएगा, सात में चौदह एक पंद्रह बटा में दो हो जाएगा, ठीक है। यहाँ प्लस का चिन्ह है, ये मत भूलिएगा, ये प्लस का चिन्ह यहाँ पे है, तो पाँच से तीन बार में कट जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा नौ बटा में दो, नौ बटा दो प्लस पाँच बटा में चार। तो इसको जब ऐड करेंगे तो देखिए इसका एलसीएम निकालेंगे तो आठ हज़ार यहाँ चार हो जाएगा, और नौ दूना क्या अठारह, अठारह पाँच तेईस बटा में चार आ जाएगा, ठीक है। तो इसका वैल्यू भी हमको क्या मिल गया, तेईस बटा में चार।
तेईस बटा चार। आगे देखिए, इसका वैल्यू हमको पता था ग्यारह बटा दस, तो ग्यारह बटा दस हम यहाँ पे लिख लेंगे। Divide by one by two, तो इसको क्या कर देंगे, टू हो जाएगा, ऊपर चला जाएगा, डिवाइड गुना मल्टीप्लाई चेंज करेंगे तो प्लस, आगे देखिए तेईस बटा में चार, अब बराबर किसके दिया था, तो बराबर दिया है सात प्लस के के, सात प्लस के। अब देखिए दो से ये कट जाएगा पाँच बार में, जब एलसीएम निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा, चार ग्यारह चौके चौवालीस यहाँ पे हो जाएगा, और तेईस पचे एक सौ पंद्रह, ठीक है, बराबर सात प्लस के। अब इधर बीस जाएगा तो क्या हो जाएगा, इधर बीस जाएगा उधर तो इधर तो हो जाएगा एक सौ, एक सौ पंद्रह, चौवालीस हो जाएगा एक सौ उनसठ, बराबर एक सौ चालीस प्लस के, सॉरी बीस के, क्या हो जाएगा एक सौ चालीस प्लस बीस के। और जब इधर आएगा एक सौ चालीस इधर आएगा तो घट जाएगा, तो के बराबर क्या हो जाएगा, तो के बराबर हो जाएगा बीस बटा नहीं सॉरी उन्नीस बटा में बीस हो जाएगा। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न, रितु ने बारह परसेंट की हानि पर एक सामग्री बेचा, यदि वह इसे पचपन दशमलव अस्सी पैसा मतलब पचपन रुपया अस्सी पैसा से अधिक में बेचती तो उसे तेरह परसेंट का लाभ मिलता। दस परसेंट लाभ हासिल करने के लिए उसे इसे कितना में बेचना चाहिए। तो चलिए हम इसका सोल्यूशन करते हैं। तो यहाँ पे प्रश्न से हम मान लेंगे इसका, देखिए क्रय मूल्य तो नहीं दिया है, तो क्रय मूल्य हम यहाँ पे क्या मान लेंगे, एक्स रुपया, ठीक है। एक्स का बारह परसेंट हानि तो अठासी बटा में सौ। अब क्या बोल रहा है, अब बोल रहा है कि इसे पचपन पॉइंट अस्सी में बेचती, मतलब प्लस में पचपन पॉइंट अस्सी बेचती, तो हम जोड़ देते हैं पचपन पॉइंट अस्सी, तो इसे क्या हो जाता, तो दस परसेंट का लाभ मिलता, सॉरी तेरह परसेंट का लाभ मिलता, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, एक सौ तेरह, एक सौ तेरह बटा में सौ, एक्स हो जाएगा। अब देखिए इधर करेंगे तो अट्ठासी एक्स बटा में सौ हो जाएगा, इधर तेरह एक्स बटा एक सौ तेरह एक्स बटा में सौ। अब पचपन पॉइंट अस्सी को हम इधर ही छोड़ देते हैं, ठीक है, पचपन पॉइंट अस्सी को इधर छोड़ देते हैं। जब इधर करेंगे तो अट्ठासी एक्स इधर घट जाएगा, तो कितना बचेगा, पच्चीस एक्स बटा में सौ। अब देखिए दशमलव हटा के हम डबल जीरो यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, पच्चीस से जब इसको कटाएंगे आप तो देखिए पच्चीस दूना के पचास, सॉरी सौ से सौ कटा दीजिए अभी छुट, ठीक है। अब एक्स बराबर यहाँ से निकल जाएगा कितना, मतलब क्रय मूल्य निकल जाएगा, तो पचपन सौ अस्सी बटा में पच्चीस। अब देखिए आगे, आगे क्या बोल रहा था, तो दस परसेंट लाभ, तो इसका हम लाभ का क्रय मूल्य मान लेते हैं, हम इतना आ गया तो एक सौ दस परसेंट इसका निकाल लेंगे, एक सौ दस बटा में सौ। अब देखिए पच्चीस से ये, तो पच्चीस से ये देखिए दो जीरो, मतलब यहाँ पे मतलब कोई भी होगा तो दस से दस गुना होगा तो सौ हो जाएगा, ठीक है, जीरो जीरो, तो दो जीरो कैंसिल यहाँ से हो जाएगा, कितना बार में, चार बार में। या ऐसा मान लीजिए कि इस जीरो को हम हटा करके यहाँ दस गुना लिख सकते हैं, ठीक है, या यहाँ पे भी दस लिख सकते हैं इसमें से, ठीक है, ग्यारह गुना दस हो सकता है, तो इसलिए क्या हो जाएगा, सौ हो जाएगा, तो पच्चीस चौके सौ, चार बार में कट जाएगा, ठीक है। और यहाँ सौ छोड़ देते हैं क्योंकि ये दशमलव में है तो दशमलव में भाग देने में आसानी पड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पे पाँच सौ अंठानवे, सॉरी पाँच सौ अंठावन इंटू ग्यारह चौके चौवालीस से हम गुणा कर देंगे। जब गुणा करेंगे यहाँ पे, जब गुणा करेंगे आप तो आएगा दो सौ पैंतालीस बावन, दो सौ पैंतालीस बावन बटा में सौ, तो सौ के बदले में यहाँ पे दशमलव बैठा देंगे तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन चार। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न, एक नाव दो किलोमीटर ऊपर की ओर प्रतिकूल धारा में और तीन किलोमीटर अनुप्रवाह में नीचे की ओर पैंतालीस मिनट में जाती है, जबकि यह तीन किलोमीटर ऊपर की ओर प्रतिकूल धारा में, मतलब धारा के विपरीत, ठीक है, नौ प्रतिकूल धारा में और नौ किलोमीटर अनुप्रवाह में नीचे की ओर नब्बे मिनट में जाती है, तो बहाव के समय नाव की गति किलोमीटर घंटा में क्या है। चलिए इसका सोल्यूशन करते हैं। अब देखिए इसका हम सोल्यूशन करते हैं। पहले क्या बोल रहा था, दो किलोमीटर, मतलब दो किलोमीटर ऊपर, तो कब जा रहा था, तो एक्स माइनस वाई मतलब प्रतिकूल में, प्लस तीन किलोमीटर अनुप्रवाह में, अनुप्रवाह मतलब धारा की दिशा में, तो क्या हो जाएगा, चाल दोनों का जुड़ जाएगा, एक्स प्लस वाई कितना ले रहा है, पैंतालीस मिनट, तो पैंतालीस बटा साठ करेंगे यहाँ पर तो पंद्रह तिया पैंतालीस या पंद्रह सौ के साठ, यानी इतना हो जाएगा, ठीक है, इतना घंटा। आगे देखिए अगला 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 सिचुएशन क्या बोल रहा है, तो इसको बोल रहा है तीन किलोमीटर ऊपर अनुप्रवाह में कितना कर रहा है प्रतिकूल में, तो तीन किलोमीटर प्रतिकूल, तो प्रतिकूल को हम क्या लिखेंगे, प्रतिकूल मतलब विपरीत दिशा, ठीक है, तो एक्स माइनस वाई प्लस नौ किलोमीटर क्या, तो उसके दिशा में अनुप्रवाह के, तो एक्स प्लस वाई बराबर कितना, नब्बे मिनट। अब देखिए वन बटा में एक्स माइनस वाई को हम मान लेते हैं यू, ठीक है, वन बटा में एक्स माइनस वाई को मान लेते हैं यू, तो यहाँ क्या हो जाएगा टू you plus three, और वन बटा में एक्स प्लस वाई को मान लेते हैं भी, तो भी बराबर क्या हो जाएगा, तीन बटा में चार हो जाएगा। अब आगे देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, तीन यू, या यहाँ पे देखिए हम तीन यहाँ पे दोनों में देखिए यहाँ पे ध्यान से देखिएगा इस, इस वाले समीकरण में दूसरा में, ठीक है, तीन अगर यहाँ पे कॉमन ले लेते हैं तो क्या बचेगा यहाँ पे, एक्स माइनस वाई प्लस तीन बटा में एक्स प्लस वाई बचेगा, बचेगा कि नहीं बचेगा, और इधर तीन से तीन कट जाएगा तो कितना बचेगा, तीन बच जाएगा, तो क्या हो जाएगा, तो यू सिर्फ यहाँ पे क्या बच जाएगा, यू बच जाएगा, ठीक है, यहाँ पे हमारा बचेगा, यहाँ मिटा देते हैं पहले, तो यहाँ पे सिर्फ यू बच जाएगा, you plus यहाँ पे क्या बचा था, तीन था, मतलब नौ था तो तीन से डिवाइड हुआ तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, तो यहाँ पे भी तीन ही बचेगा, ठीक है, तीन बचेगा, तो you plus तीन भी बराबर क्या दे दिया यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे मैंने मिस्टेक किया था, नब्बे मिनट था तो नब्बे बटा में साठ हम घंटा करेंगे यहाँ पे, तो जीरो से जीरो कैंसिल, तीन बार में कटिए गया, ठीक है, तो तीन दूना के छः, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, you plus तीन भी बराबर क्या हो जाएगा, एक बटा में दो हो जाएगा, ठीक है। अब आगे देखिए टू you minus कर देंगे यहाँ से, टू you से माइनस you जाएगा तो क्या बचेगा, यू और माइनस तीन भी प्लस तीन भी कट जाएगा, बराबर क्या बचेगा, यहाँ पे तीन बटा चार में से एक बटा दो घटाएंगे तो क्या आएगा, यहाँ पे बचेगा एक बटा में चार, यू बराबर एक बटा चार हो जाएगा।
यू बराबर एक बटा चार होगा तो यहाँ पे एक बटा चार अगर रखेंगे इस वाले समीकरण में तो भी बराबर भी क्या आ जाएगा, एक बटा चार आ जाएगा, ठीक है। आगे देखिए, आगे पूछा क्या है कि बहाव के समय नाव की गति, तो बहाव के समय नाव की गति क्या होगी, तो भी बराबर कितना बराबर दिया था यहाँ पे, यानी यहाँ पे पूछ रहा है वन बटा में एक्स प्लस वाई दोनों का मान, ठीक है। तो भी का मान one plus x plus y था, तो यहाँ पे क्या आ गया, एक बटा चार आ गया, ठीक है। एक और मिस्टेक किया हूँ, देखिए यू बराबर, देखिए यू बराबर अगर एक बटा दो आ जाता है, देखिए जगह नहीं है इसलिए हम इस हो रहा है, ठीक है। यू बराबर यहाँ पे हमारा आ गया एक बटा चार, ठीक है, ये काट दीजिए। यू बराबर यहाँ पे आ गया हमारा एक बटा चार, तो एक बटा चार अगर उधर ले जाएंगे तो एक बटा दो हो जाएगा, ठीक है, ये बात तो सही है। बट यहाँ देखिए तीन है तो तीन तो उधर तो गुणा भी होगा, जब यहाँ पे यू बराबर एक बटा तीन भी बराबर तीन भी बराबर क्या आ गया, एक बटा चार हो जाएगा वहाँ से, तो तीन इधर गुणा में है तो उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, भागा में, तो एक बटा बारह हो जाएगा। भी बराबर क्या हो जाएगा, एक बटा बारह, भी बराबर एक बटा में बारह, यानी एक बटा में एक्स प्लस वाई बराबर, देखिए मैंने फिर से कर दिया यहाँ पे, ठीक है। आगे पीछे वाला तो समझ गए होंगे, यू और भी, यू के जगह पर मान लीजिए वन बटा में एक्स, एक्स माइनस वाई है, और भी की जगह पर वन बटा में एक्स प्लस वाई है, ठीक है। तो यहाँ से हम जब समीकरण हटाएं तो यू बराबर एक बटा चार आ गया, भी बराबर निकालेंगे तो क्या होगा, यू का मान समीकरण मान लीजिए दो है, इसमें रखेंगे अगर यू का मान एक बटा दो तो क्या हो जाएगा, तो तीन भी, यहाँ पे क्या हो जाएगा, तीन भी बराबर एक बटा में चार। अगर भी का खाली मान निकालना है तो तीन इधर करेंगे तो एक बटा में तीन तो गुणा हो जाएगा इधर, तो क्या हो जाएगा, भी का मान आ जाएगा एक बटा में बारह। तो यहाँ से क्या आ गया, भी बराबर एक बटा में बारह। अब भी बराबर क्या दिया है, तो एक बटा में एक्स प्लस वाई हम माने थे, ठीक है, एक्स प्लस वाई बराबर एक बटा में बारह, यानी कितना आ गया, एक्स प्लस वाई बराबर क्या आ गया, बारह। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पे देखिए बहाव के समय नहीं होगा, यहाँ पे क्वेश्चन देखिए गलती हुई यहीं से फॉल्ट निकलता है, बहाव के साथ होगा, ठीक है, इसलिए एक बटा में एक्स प्लस वाई बराबर हो जाएगा बारह। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, अगर समझ में नहीं आएगा तो नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं समझा दूंगा, ठीक है। ये बोडमास है, इसका भी हम सोल्यूशन कर देते हैं, ठीक है। इसका मान पूछ रहा है तो संतावन, यहाँ पर हम दशमलव नहीं लिखते हैं, ठीक है, दशमलव के बाद हम लिख देंगे दस लिख देंगे, ठीक है। तो संतावन, अब देखिए उन्नीस का, तो पहले का का मतलब हम लोग को करना है, तो संतावन बटा में उन्नीस चौका क्या हो जाएगा, छिहत्तर। अब देखिए एक दशमलव देखिए तो दो दशमलव है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इंटू ऊपर में सौ हो जाएगा, ठीक है, यहाँ से क्योंकि यहाँ से घटेगा तो, और यहाँ पे देखिए एक दशमलव था तो यहाँ से क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा। आगे देखिए डिवाइड बाई वन दशमलव फिफ्टीन, तो डिवाइड को मल्टीप्लाई में करेंगे तो क्या हो जाएगा, नीचे वाला मतलब ऊपर वाला नीचे आ जाएगा, तो एक बटा में पंद्रह नहीं, देखिए पंद्रह था मतलब एक दशमलव पाँच था तो ये क्या पंद्रह बटा दस था, तो अब क्या हो जाएगा, दस बटा में पंद्रह हो गया, बटा में बटा में यहाँ पे हम करते हैं। अब देखिए तो यहाँ से सात दशमलव, देखिए पहले छोटा को तोड़ा जाता है तो सात दशमलव दो पाँच में से ये घटाएंगे तो क्या आएगा, पाँच आएगा। अब बारह दशमलव पाँच में से पाँच घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ से घटाएंगे तो यहाँ पर घटाएंगे तो पाँच हो जाएगा। इसमें से जब ये घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, सात दशमलव पाँच होगा, ठीक है। अब देखिए पंद्रह, अब बचा क्या, तो एक दशमलव पाँच डिवाइड बाई सात दशमलव पाँच, तो सात दशमलव पाँच, तो यहाँ से देखिए एक दशमलव से एक दशमलव कैंसिल हो जाएगा, पंद्रह से पाँच बार में कैंसिल हो जाएगा, मतलब एक बटा पाँच नीचे आ गया। और ऊपर देखिए एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, उन्नीस से तीन बार में, उन्नीस से ये चार बार में, और चार से ये कट जाएगा पच्चीस बार में, दोनों मिला करके, ठीक है, पच्चीस बार में। अब पच्चीस से देखिए पाँच से पाँच बार, पाँच से ये तीन बार में, तीन से तीन ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। ऊपर क्या बचा, तो ऊपर सिर्फ पाँच बचा है, नीचे क्या बचा है, एक, एक था, तो एक नीचे रख देंगे और ऊपर ये पाँच ऊपर चला जाएगा तो क्या हो जाएगा, तो पचास पच्चीस। यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन दो। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, बोल रहा है कि यदि ए, ए बी से पचहत्तर प्रतिशत अधिक है, सी डी से चालीस परसेंट कम है और डी ए से बीस प्रतिशत अधिक है, तो निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सत्य है। चलिए हम कितने लोगों को दिया है, तो चार लोगों, तो ए बी सी डी, चार लोगों को बात किया, चारों को हम रख लिए। क्या बोल रहा है, ए बी से पचहत्तर प्रतिशत अधिक है, मतलब बी अगर सौ है तो ए कितना है, एक सौ पचहत्तर है। अब क्या बोल रहा है, सी डी से चालीस परसेंट कम है, सी डी से अभी तो कोई संबंध नहीं लिख रहा है। आगे देखिए डी एस से बीस परसेंट अधिक है, डी एस से एक आप दिया है तो एक सौ पचहत्तर का एक सौ बीस, डी जो है ए से बीस परसेंट अधिक है तो पचा एक सौ पचहत्तर का एक सौ बीस परसेंट निकालेंगे तो एक सौ पचहत्तर का एक सौ बीस बटा में सौ, जब आप निकालेंगे तो एक जीरो से एक जीरो, यहाँ पे कट जाएगा पाँच दूना के दस, यहाँ पे कट जाएगा छः दूना के बारह, पाँच से ये कट जाएगा आपको कितना बार में, पाँच तिहाई पंद्रह, पचास पच्चीस, पैंतीस से छः में जब गुणा करेंगे आपको आ जाएगा कितना, तो एक सौ एक सौ चालीस सत्तर दो सौ दस आ जाएगा, ठीक है, दो सौ दस, पाँच छक्का तीस, तीन छक्का अठारह, तीन इक्कीस, दो सौ दस। अब क्या कह रहा था सी डी में, सी का मान कैसे निकालेंगे, तो सी डी में तो बाद बताया था कि सी डी से चालीस परसेंट कम है तो दो सौ दस का अस्सी परसेंट यहाँ पर निकाल देंगे, दो सौ दस का अस्सी प्रतिशत। जब आप दो सौ दस का अस्सी परसेंट निकालेंगे तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, इक्कीस आठ एक सौ आठ, सॉरी चालीस परसेंट कम है तो क्या निकालेंगे, साठ परसेंट ना, तो इक्कीस छः का एक सौ छब्बीस हो जाएगा। अब देखिए अब ऑप्शन दिया गया है, अब इसी के अनुसार आप लोगों को इसमें बैठा के रख लेना है कि कौन सा सही हो रहा है। पच्चीस बी बराबर इक्कीस सी अगर रखेंगे तो पच्चीस बी मतलब जीरो आएगा, इक्कीस सी तो सी से छः आ जाएगा, यूनिट डिजिट से ही ये गलत हो गया, ठीक है, ये कैंसिल हो गया। अब देखिए तिरसठ सी तो तीन छः का अठारह मतलब इसका यूनिट डिजिट आठ आएगा बराबर पचास बी तो जीरो आएगा, इसका भी ये कैंसिल हो गया। अब आगे देखिए इसका पचास सी, पचास सी मतलब ये जीरो हो जाएगा, सही है। अब देखिए बी, बी का भी जीरो हो जाएगा, तो चलिए क्या हो सकता है, ये सही हो सकता है यूनिट डिजिट से। आगे देखिए इक्कीस बी, तो इक्कीस बी तो जीरो हो जाएगा, पच्चीस सी तो पच्चीस सी पाँच छक्का तीस। अब यही दोनों में आप लोग मिलान कर लीजिएगा, ठीक है। जब इन दोनों मिलान करेंगे तो आपका राइट आंसर यही आएगा, ठीक है। मिलाएंगे तो यही सही हो जाएगा, आप लोग मिला सकते हैं। चलिए मैं अगला प्रश्न देखते हैं। तो ऐसे एग्जाम में आप लोगों को पहले यूनिट डिजिट से ही मिलाना है, उसके बाद जो भी अगर जो मैच नहीं करता उसको हटा करके बाकी सबको चेक कर लेना है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न चार्ट दिया गया है, बोल रहा है कि बी और ई शहर से अनुत्तीर्ण, मतलब बी और ई में जो फेल है, ठीक है, बी और ई में फेल रहे उम्मीदवारों की कुल संख्या के मुकाबले शहरों ए और सी के उत्तीर्ण छात्रों की कुल संख्या का अनुपात, ठीक है। ए और सी में जो पास है, बी और ई का फेल और ए और सी का पास का निकालना है, ठीक है। तो बी और ई का और ए प्लस सी का, ये दोनों का अनुपात आपको बताना है। तो बी ई का अगर बी का कैसे निकालेंगे, तो 124 है टोटल छात्र, जिसमें कि इसमें क्या बोला है, फेल वाला बात कर रहा है, तो इसमें सोलह अनुपात पंद्रह मतलब इकतीस अनुपात में बटा गया है, इकतीस अनुपात में बटा गया है। इकतीस अनुपात बराबर कितना है, एक सौ चौबीस, तो एक अनुपात बराबर कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, एक अनुपात बराबर चार हो जाएगा। और पंद्रह अनुपात बराबर कितना हो जाएगा, साठ हो जाएगा, पंद्रह से गुणा कर देंगे तो साठ, बी का कितना आ गया, साठ आ गया। अब देखिए ई का, तो ई का वैसे ही देखेंगे तो बीस सत्रह सैंतीस सैंतीस चार हो जाएगा, एक अनुपात बराबर इसमें भी चार हो जाएगा। ई में एक अनुपात बराबर चार, तो बीस अनुपात बराबर कितना हो जाएगा, अस्सी हो जाएगा। आगे देखिए ए प्लस सी का ऐसे ही आपको निकाल लेना है, तीन दो पाँच तो पंद्रह, पंद्रह दूना के पंद्रह तीन पैंतालीस हो जाएगा यहाँ पे। और सी में, तो सी में देखेंगे तो पाँच सात बारह अनुपात में रहेगा, तो एक अनुपात बराबर टोटल एक सौ आठ है, तो बारह बराबर एक सौ आठ, तो एक अनुपात बराबर कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा, तो पाँच बराबर, सॉरी सॉरी बी में फेल का नहीं पास का पूछा है, तो पास वाला सात अनुपात में है। देखिए यहाँ पे कुछ मतलब मल्टीप्लाई करें में मतलब ये सब गलती हो रहा है, कुछ गड़बड़ हो रहा है कहीं पे, ठीक है। आप लोगों को जैसे बताया हूँ वैसे ही आप लोगों को भी करना है, तो आप लोग करके यहाँ पे आंसर ला सकते हैं, ठीक है। तो आंसर ला करके आप लोगों को नीचे कमेंट में बताना है। अगर मैं फिर से बनाने लगा तो वीडियो लंबा हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, इसको आप लोग सोल्यूशन जरूर कीजिएगा। कुछ करना नहीं है इसमें, ठीक है। बी और ई के अनुत्तीर्ण छात्रों को निकाल लेना है, अलग रख लेना है, और ए और सी का उत्तीर्ण मतलब सी ए और सी वाले जो है पास, इसमें पास रखना है। ए और सी वाले जो जिसमें से हैं तो उन पांच छात्रों ए और सी में जितने पास हुए हैं उसका अलग करना है, और बी और ई में जो फेल हुए हैं उसका अलग कर लेना है, और दोनों को अनुपात में कर देना है। तो वहाँ पे आप करेंगे तो आएगा आपको शायद नौ अनुपात ग्यारह आएगा, ठीक है। चलिए आप लोग सोल्यूशन कीजिएगा, हो जाएगा। मल्टीप्लाई इधर उधर गलती कर दिया यहाँ पे। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न, एक शंक्वाकार तंबू के आधार की त्रिज्या पाँच सेंट पाँच मीटर है और इसकी ऊंचाई बारह मीटर है। इसे बनाने के लिए चौड़ाई पाँच मीटर के कितने मीटर की कैनवास की आवश्यकता होगी, ठीक है। देखिए इसका क्या बोल रहा है, मतलब शंक्वाकार तंबू का क्षेत्रफल हम निकाल लेंगे। शंक्वाकार तंबू का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, पाई आर एल, ठीक है। पाई आर एल निकालेंगे तो देखिए बाईस बटा में सात, आर का मान कितना हो जाएगा, आर का मान पाँच दिया है और एच दिया है बारह, ठीक है, आर दिया है पाँच, ए और एच दिया है बारह, तो एल कितना हो जाएगा, एल हो जाएगा आपका तेरह। आप लोग निकाल सकते हैं, ठीक है, कि L L H L H और आर में संबंध होता है कि एल स्क्वायर बराबर ए, ए, H square plus R square, तो उसके माध्यम से आप लोग निकाल सकते हैं, ठीक है। तो बारह का जोड़ेंगे तो एक सौ चौवालीस हो जाएगा, प्लस पच्चीस मतलब एक सौ उनहत्तर आ जाएगा अंडर में, ठीक है, एल बराबर, तो यही हो जाएगा तेरह, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या लिख लेंगे, तेरह, तेरह लिख लेंगे। आगे क्या बोल रहा है कि ये तो आ गया पूरा शंकु, तो पूछ रहा है कि पाँच सेंटीमीटर मतलब सॉरी पाँच मीटर के कैनवास कितने लगेंगे, तो इसमें से हम पाँच से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो पाँच से ये पाँच कैंसिल हो जाएगा, अब बाईस से तेरह में करेंगे यहाँ पे तो बाईस तिहाई छाछठ, और बाईस से कम बाईस और छः अट्ठाईस, दो सौ छियासी बटा में सात। तो यहाँ पे जब पूर्णांक में दिया है आंसर तो पूर्णांक में करेंगे तो आपको चालीस पूर्णांक हो जाएगा छः बटा में सात, चार सौ अट्ठाईस मतलब चार सौ अट्ठाईस मतलब दो सौ अस्सी, अच्छा दो सौ छियासी, ऑप्शन तीन। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अब देखिए अगला प्रश्न, आठ परसेंट प्रति वर्ष पर दो पूर्णांक तीन बटा चार वर्ष के लिए इतना मतलब सात हज़ार पाँच सौ रुपया की राशि पर चक्रवृद्धि ब्याज क्या है, वार्षिक रूप से चक्रवृद्धि ब्याज है, पूर्णांक के निकटतम आपको निकालना है, ठीक है। चलिए हम इसका सोल्यूशन करते हैं। तो चक्रवृद्धि ब्याज फॉर्मूला क्या होता है, मूलधन, तो मूलधन इसमें दिया है पचहत्तर सौ into one plus R, R कितना है आठ परसेंट बटा में सौ। अब इसको हम ले लेंगे दो वर्ष, ठीक है। और बचा क्या, तीन बटा चार बचा है, तो तीन बटा चार को हम यहाँ पे और कर देते हैं इंटू वन प्लस आठ, आठ परसेंट हो गया, ये हो गया। अब समय से क्या कर देंगे, तीन बटा में चार। अब देखिए यहाँ से हम कटिंग करेंगे तो चार से ये कट जाएगा दो बार में, दो से ये कट जाएगा पचास बार में, यानी और यहाँ पे देखिए दो से चार बार में, पच्चीस से चार बार में, मतलब चार से दो बार में और पच्चीस, चार से पच्चीस बार में नीचे। अब क्या यहाँ पे लिख लेगा, अब देखिए यहाँ पे जब करेंगे तो देखिए पचास बचा है, यहाँ पे एक बचा है और ये तीन बचा है, पचास एक प्लस है तो पचास से कम पचास तीन तिरपन बटा में यहाँ पे आठ हो जाएगा, ठीक है, इंटू यहाँ पच्चीस से कम पच्चीस और दो सत्ताईस बटा में पच्चीस इंटू सत्ताईस बटा में पच्चीस हो जाएगा, सत्ताईस बटा में पच्चीस इंटू सत्ताईस बटा में पच्चीस, और यहाँ पे क्या लिया है तिरपन बटा में आठ, तो इंटू तिरपन बटा में आठ। अब यहाँ पे क्या है पचहत्तर सौ, ठीक है, इंटू इसमें चक्र ये जब निकालेंगे आप तो यहाँ पे देखिए पूरा सोल्यूशन करेंगे जैसे, तो ये आप लोगों के लिए छोड़ ही देता हूँ, ठीक है, या थोड़ा सा कर देता हूँ। देखिए पच्चीस से कटेगा ये तो पच्चीस तिया पचहत्तर मतलब तीन सौ बार में, पच्चीस से फिर काटेंगे तो ये कट जाएगा पच्चीस से कम पच्चीस, अब बचेगा पाँच, तो पच्चीस दूना के पचास, बारह बार में कट जाएगा। ये काटेंगे तो तीन चौके, सॉरी देखिए यहाँ पे मिस्टेक हो रहा है, यहाँ पचास से बटा में, ठीक है, तो यहाँ पचास होगा, ठीक है, यहाँ पे क्या होगा पचास होगा, यहाँ पे पचास होगा। तो देखिए पचास को छोड़ दीजिए, आप कर लीजिए, ठीक है, बारह बटा पचास ही रहने दीजिए, ये आप काट भी सकते हैं, छः दूना के बारह, पच्चीस दूना के पचास। तो जब आप मल्ट देखिए आप क्या करना है, आप जब निकालेंगे ये गुणा करेंगे छः इंटू सत्ताईस इंटू सत्ताईस इंटू तिरपन, अब बटा में जब डिवाइड कर देंगे इसमें से पचास से, ठीक है, किसने करना है तो पचास से करना है, क्या करना है, पचास से पचास से डिवाइड करेंगे, जो भी आएगा उसमें से आपको पचहत्तर सौ रुपया जो है घटा लेना है, ठीक है। इसका डिवाइड पहले कर लीजिएगा, उसके बाद पचहत्तर सौ घटाइएगा तो जो भी यहाँ पे आंसर आएगा वही इसका राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो वहाँ पे एक्यूरेट आएगा, बट आपको उसके आसपास की संख्या लिख लेना है, ठीक है। तो आप लोग नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। आज से होमवर्क भी शुरू कर रहा हूँ, ठीक है, इसलिए आप लोग थोड़ा थोड़ा छेड़ दे रहा हूँ कि आप लोगों को भी पढ़ने में मन लगे, ठीक है। अब इसमें कुछ करना नहीं है, इससे जो गुणा करके इससे डिवाइड कर देना है पचास से और पचहत्तर सौ घटा देंगे तो आंसर आ जाएगा। अगला प्रश्न, तीन मीटर चौड़ी एक दशमलव दो मीटर गहरी तक एक नहर में दस किलोमीटर प्रति घंटा के वेग से मतलब बह रहा है, कितना क्षेत्र हेक्टेयर में, एक हेक्टेयर बराबर कितना होता है, दस के पावर चार होता है, ठीक है। तो यह आधे घंटे में सिंचाई करेगा यदि नौ सेंटीमीटर स्थिर पानी की ज़रूरत है। तो यहाँ पूछा गया है आधे घंटे में, ठीक है। क्वेश्चन पूरा पढ़ लेना चाहिए, कोई भी MATH हो या रीजनिंग हो, आप लोग मैं बार बार खोलता हूँ, क्वेश्चन पूरा पढ़िएगा, उसके बाद सोल्यूशन अच्छे से कर पाइएगा। चलिए इसका सोल्यूशन करते हैं। तो यहाँ पे जब मीटर में दिया है तो हम इसको भी मीटर में कर लेंगे, तो क्या हो जाएगा, तो दस को अठारह मतलब पाँच, पाँच बटा अठारह से करेंगे, ठीक है। तो नौ दूना के अठारह, नौ दूना के अठारह और पाँच दूना के दस, यानी पच्चीस बटा में नौ हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ गया, यहाँ पे दस किलोमीटर बराबर क्या आ गया, पच्चीस बटा में नौ आ गया है, पच्चीस बटा में नौ मीटर प्रति सेकेंड, ठीक है। अब आगे देखिए, आगे बोल रहा है कि कितना क्षेत्र मतलब वेग से बह रहा है, तो क्या आधे घंटे में सिंचाई कितना करेगा। तो देखिए हम इसका मान लेते हैं कितना मीटर चौड़ा है, तीन मीटर चौड़ा है, एक दशमलव कितना करना है इसको, एक दशमलव दो मीटर को नहर में पानी जा रहा है, कितने स्पीड से, तो पच्चीस बटा में नौ इंटू, आगे देखिए, और यहाँ पे आधे घंटा बोला है, तो आधा घंटा से क्या मतलब, तो तीस मिनट, तो तीस मिनट में कितना हो जाएगा, यहाँ पे मिनट को अगर सेकेंड में करेंगे तो अठारह सौ, ठीक है। अब चलिए इसका हम सोल्यूशन करते हैं। एक दशमलव दो दिया है, यहाँ से क्या हो जाएगा, इंटू आ जाएगा दस, ठीक है, दशमलव हटेगा तो। अब आगे देखिए हेक्टेयर में क्या है, तो हेक्टेयर में दस के पावर चार होता है, दस के पावर चार तीन, दस के पावर चार जीरो, सॉरी दस के पावर दस पर तीन जीरो मतलब एक पे चार जीरो। अब देखिए अब यहाँ पे कटिंग करेंगे, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, ठीक है, पच्चीस से ये चार बार में, चार से ये तीन बार में, ठीक है, पच्चीस चार से ये तीन बार में, और तीन तिया तीन के नौ, नौ से नौ कैंसिल। अब आगे देखिए क्या होगा, अब देखिए फिर से समझा दे रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए यह दिया था दस किलोमीटर पर आवर, तो यहाँ से हम निकाल लिए लंबाई मान लिए इसी को, ठीक है, तो मीटर मान लिए तो पच्चीस बटा नौ आ गया, ठीक है। यहाँ से हम कर लेते हैं पच्चीस बटा में नौ आ गया यहाँ पे। अब आगे देखिए आधे घंटे में, तो आधे घंटे में कितने सेकंड होंगे, तो क्योंकि मीटर में दिया है, किलोमीटर को मीटर में चेंज कर लिए तो मीटर के साथ सेकेंड सही होता है, ठीक है, मतलब मीटर के साथ सेकेंड रखता है, रखा जाता है। तो यहाँ आधे घंटे में अठारह सौ सेकेंड। अब बताइए यहाँ क्या कर रहा है, नौ सेंटीमीटर, ठीक है, नौ सेंटीमीटर स्थिर रहेगा। तो अभी रुकिए, आगे चलिए, ठीक है, अभी, ठीक है, अभी आगे चलिए। तो पच्चीस बटा नौ इंटू अठारह सौ हम कर दिए इंटू, अब लंबाई देखिए चौड़ाई दिया है तीन, लंबाई हो गया, चौड़ाई हो गया तीन, ठीक है, ऊंचाई गहरी कितना दिया है एक पॉइंट दो, तो एक पॉइंट दो हमने रख लिया। अब क्या बोला है कि नौ सेंटीमीटर तक स्थिर आना चाहिए, तो नौ सेंटीमीटर नौ रख लिए हैं और इसको मीटर में चेंज करेंगे तो यहाँ क्या होगा, डिवाइड बाई सौ होगा। तो इसको हम डिवाइड यहाँ ना करके तो क्या करेंगे, नीचे वाला क्या चल जाएगा, ऊपर चल जाएगा, तो यहाँ पे हम सौ लिख दिए, ठीक है। अब देखिए हेक्टेयर में बोल रहा है तो एक हेक्टेयर बराबर होता है दस के पावर चार मीटर, तो दस के पावर मतलब यहाँ पे हम लिख लिए, ठीक है, एक के पावर मतलब दस हज़ार, दस हज़ार हमने यहाँ पे लिख लिया। अब देखिए है दशमलव हटा तो यहाँ पे क्या हो गया, दस हो गया। अब हो गया यहाँ तक आप समझ रहे होंगे। अब देखिए क्या करना है, जब यहाँ पे देखेंगे तो दो जीरो और दो चार जीरो, चार जीरो से चार जीरो कैंसिल, ठीक है। देखिए अब यहाँ पे एक और पाँच यहाँ पाँच से पाँच बार में पच्चीस, दो से ये कट जाएगा, ठीक है, दो से ये कट जाएगा छः बार में, ठीक है, ये कट जाएगा छः बार में। अब छः से देखिए नौ से, तीन से ये तीन बार में, और तीन से ये कट जाएगा दो बार में, और नौ से ये दो बार में, तो क्या हो गया, तो नौ दूना अठारह कट गया। ऊपर क्या बचा है, नीचे तो कुछ नहीं बचा। अब ऊपर क्या बचा, पाँच इंटू दो इंटू दो, तो पाँच दूना के दस दूना के क्या हो जाएगा, बीस। यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न, एक्स छत्तीस अड़तालीस और पंद्रह के चौथे अनुपातिक और चार दशमलव दो वाई नाइन और मतलब इसके अनुपात में है वाई और एक्स के बीच का क्या अंतर है। तो चलिए हम इसका सोल्यूशन करते हैं। इसका चौथा अनुपातिक निकालेंगे, देखिए तो क्या हो जाएगा, एक्स बाई पंद्रह, एक्स बटा पंद्रह बराबर क्या हो जाएगा, छत्तीस बटा में अड़तालीस। यहाँ से एक्स का मान निकल जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ से निकाल ही लेते हैं, ठीक है, तो बारह तिया छत्तीस और बारह चौके अड़तालीस, तो इधर से उधर जाएगा तो क्या होगा, पैंतालीस बटा में चार, ठीक है, एक्स बराबर आ गया पैंतालीस बटा में चार। और वाई के निकालने के लिए देखते हैं तो वाई बराबर क्या दिया, वाई वाई बटा में कितना हो जाएगा यहाँ पे, सॉरी फोर्टी टू, पहले तो यहाँ फोर्टी टू दिया है तो forty two, forty two by हो जाएगा तेरह दशमलव पाँच, क्योंकि यहाँ चौथा अनुपातिक होता है, देखिए ऐसे होता है, बीच वाला से बीच वाला गुणा होता है, ठीक है, चौथा अनुपातिक हो, तीसरा अनुपातिक के लिए होता है बी स्क्वायर बाई ए, तो तेरह ये, ये हो गया बराबर कितना हो जाएगा वाई बटा में नाइन, ठीक है। सॉरी यहाँ पे गलत बता रहा था मैं, थोड़ा सा गलत। देखिए यहाँ पे क्या होता है कि पहली संख्या इंटू चौथी संख्या से गुणा होता है, बटा में बिचवा से बीच वाला गुणा होता है, ठीक है, वैसे ही इससे इसमें गुणा हो जाएगा और इससे इसमें गुणा हो जाएगा। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, एक पंद्रह एक्स बराबर छत्तीस इंटू अड़तालीस, ठीक है, तो यहाँ से एक्स का मान निकालना होगा तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, छत्तीस इंटू अड़तालीस बटा में पंद्रह, तो ये कटेगा पाँच से तीन बार में, ये कट जाएगा सोलह से तीन बार में, ठीक है। सॉरी फ्रेंड्स, फिर से गलत जा रहा था, पहले ही वाला रूट सही था, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, छत्तीस बटा में अड़तालीस बराबर क्या हो जाएगा, पंद्रह बटा में पंद्रह बटा में एक्स हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए पाँच से तीन बार, सॉरी तीन से पाँच बार में, और तीन से ये कर जाएगा बारह बार में, ठीक है। बारह से ये कर जाएगा चार बार में, तो यहाँ से एक्स बराबर क्या आ जाएगा, एक्स बराबर आ जाएगा बीस। वाई बराबर निकालने के लिए फिर वैसे ही क्या हो जाएगा, तो तो चार दशमलव दो बटा में वाई बराबर, अब देखिए क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे नौ बटा में हो जाएगा आपको तेरह दशमलव पाँच, ठीक है। अब देखिए दशमलव हटेगा यहाँ से तो ऊपर जाएगा दस, यहाँ से भी दशमलव हटेगा तो नीचे आ जाएगा दस, नौ से ये कट जाएगा पंद्रह बार में, ठीक है, दो पचे दस, तीन पचे पंद्रह। अब देखिए दो से ये कट जाएगा इक्कीस बार में, तो इक्कीस तिया, रुक तो इक्कीस तिया कितना आ जाएगा, वाई बराबर कितना आ जाएगा, तिरसठ बटा में दस, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा छः दशमलव तीन। अब देखिए पूछ रहा है एक्स वाई बीच के अंतर क्या है, एक है बीस और एक है छः दशमलव तीन, तो यहाँ से घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, तो हो जाएगा आपको तेरह दशमलव सात। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन चार, ठीक है। अब देखिए अगला प्रश्न, नौ पुरुष तथा बारह महिलाएं चार दिनों में एक काम को पूरा कर सकते हैं, जबकि तीन पुरुष और छः महिलाएं इसे दस दिनों में पूरा कर सकते हैं। जिन जिन दिनों में, सॉरी यहाँ जिन लिख दिया है मतलब वही लिख, ठीक है, कितने दिनों में पंद्रह महिलाएं काम पूरा कर सकेंगी, ठीक है। चलिए इसका हम करते हैं सोल्यूशन करते हैं, ठीक है। नौ पुरुष, नौ पुरुष, तो पहले हम निकाल लेंगे एक पुरुष बराबर कितनी महिला हैं या एक महिला बराबर कितने पुरुष हैं, ठीक है। तो नौ पी, पुरुष को पी लिख दिए, बारह महिलाएं कितने दिन में कर सकती हैं, तो ये कर सकती हैं आपको चार दिनों में, बराबर तीन पुरुष और छः महिलाएं कितने दिन में, तो ये कर सकते हैं दस दिन में, ठीक है। अब देखिए यहाँ से हम यहाँ से निकाल लेंगे तो नौ चौके छत्तीस पी हो जाएगा प्लस बारह चौके अड़तालीस एम हो जाएगा। तो यहाँ पे जब करेंगे तो छत्तीस माइनस तीस, देखिए उसे कर देंगे दस तीस पी प्लस दस चक्का साठ एम। तो यहाँ पे छत्तीस पुरुष है, इधर तीस पुरुष हैं, तो घटेंगे तो क्या हो जाएगा छः पुरुष बराबर कितना हो जाएगा, और यहाँ अड़तालीस उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा बारह एम, मतलब बारह महिला, ठीक है। अब छः से ये कट जाएगा दो बार में, मतलब एक पुरुष बराबर कितना आ गया, एक पुरुष बराबर दो महिला, जहाँ एक, क्योंकि महिला में लेना है हम लोग को, ठीक है, क्योंकि महिला के लास्ट पूछ रहा है इसलिए महिला में हम चेंज कर देते हैं, ठीक है। तो अब देखिए पहले कितना था, तो मैं आप क्वेश्चन में बोला था तीन पुरुष छः महिला, तो तीन पुरुष प्लस छः महिला मिल के कितने दिन में, तो ये कर देती थी दस दिन में, ठीक है। तो अब पूछ रहा है कि पंद्रह महिला कितने दिनों में पूरा करेगी, तो पंद्रह महिला इंटू हम ये लिख देते हैं एक्स, ठीक है। अब देखिए तीन पी, तो तीन पी बराबर कितना हो जाएगा, एक पुरुष बराबर छः, दो महिला, तो तीन पुरुष पी, पी बराबर क्या हो जाएगा दो हो जाएगा, ठीक है। तो तीन दूना के छः महिला यहाँ पे हो जाएगा और यहाँ पे भी छः महिला हो जाएगा, तो छः छः बारह महिला हो जाएगा, ठीक है।
तो तीन दूना के छः, मतलब तीन पुरुष बराबर छः महिला, तो छः महिला और छः महिला मिलकर बारह दिन में करती थी, तो बारह दिन में दस काम, बारह महिला मिलकर दस दिन में करती थी, तो पंद्रह महिला कितने दिनों में, तो यहाँ से निकल जाएगा तो पाँच से तीन बार में, और पाँच से ये कट जाएगा दो बार में, और पाँच से ये कट जाएगा, सॉरी तीन से कट जाएगा चार बार में। तो यहाँ पे क्या आ गया, एक्स बराबर आ गया आठ दिन। यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न ये शहर दिया गया है, इसमें उम्मीदवार की संख्या दिया गया है, इसमें उत्तीर्ण और अनुत्तीर्ण का अनुपात दिया गया है। पूछ रहा है शहरों की संख्या जिसमें उम्मीदवारों का उत्तीर्ण प्रतिशत पचपन परसेंट से अधिक है। देखिए अगर आप चाहें तो ये संख्या को लेकर के बना सकते हैं या अनुपात से ही बना सकते हैं, ठीक है। अब देखिए इसमें पहला में एक ए के लिए अगर देखेंगे तो तीन अनुपात दो है, मतलब कि तीन टोटल अनुपात कितना हो जाएगा, पाँच अनुपात। तो पाँच अनुपात में कितने उत्तीर्ण हुए हैं, इसमें उत्तीर्ण क्या पूछ रहा है, तो तीन उत्तीर्ण हुआ है, टोटल कितना पाँच में इंटू सौ कर देंगे तो पाँच से ये कट जाएगा बीस बार में, तो बीस तीन साठ हो जाएगा, तो इसलिए ये हो गया एक हो गया। पूछ रहा है कितने शहर, ठीक है, शहरों की संख्या बताना है, तो ए में हो गया, ए हो गया कितना साठ परसेंट, मतलब पचपन परसेंट से हो गया अधिक। और दूसरा देखिए तो ऐसे ही बी का निकालना है, फिर क्या करेंगे इसमें, तो सोलह बटा में इकतीस इंटू सौ, अब देखेंगे कितना परसेंट आ रहा है, ठीक है। उसी तरह इसमें तो सात बटा में बारह इंटू सौ, फिर उसी तरह इसमें पाँच बटा में नौ, पाँच बटा में नौ इंटू सौ, ठीक है। फिर ऐसे ही देखिए कितना हुआ, ए हुआ बी सी, अभी डी का बाकी है, तो इसमें हो, इसमें भी पाँच बटा नौ हो गया, ये तो आई क्या हो जाएगा ए बी सी, तो यहाँ पर तो चार गो हो गया, ई क्या हुआ तो सत्रह बीस कितना हो जाएगा सैंतीस हो जाएगा, सत्रह अनुपात में पाँच है इंटू सौ कर देंगे। जिसमें भी आपको पचपन परसेंट से ज़्यादा आ रहा है वो संख्या गिन लेना है। तो अगर आप गिनेंगे तो देखिए इसका सोल्यूशन कर लीजिएगा, तो यहाँ पे आएगा तीन शहर आएगा, ठीक है, तीन का ऐसा संख्या आएगा जिसका कि पचपन परसेंट प्लस होगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। इसमें कुछ करना नहीं है, अगर आप चाहें तो संख्या को लेकर भी बना सकते हैं, संख्या वाला थोड़ा लंबा हो जाएगा, इस अनुपात में ही आपको ले लेना है। ये प्रश्न आप लोगों के लिए है, विभाजन विधि द्वारा दो संख्याओं का मसाअ ज्ञात करने में अंतिम भाजक, अंतिम भाजक एक सौ चौहत्तर और भागफल क्रमशः एक सात और दो है। यदि दो संख्याओं का योग ग्यारह है तो सॉरी दो संख्याओं के योग के जो संख्या है मतलब जो भाज्य है उसको ग्यारह से विभाज मतलब ग्यारह से भाग देने पर जीरो से फल सॉरी जो भी मतलब दो संख्या है उसको जोड़ करके, ठीक है, दो भाज्यों की संख्या मतलब दो भाज्य जोड़ करके उसको ग्यारह से डिवाइड देना है, जो भी शेषफल आएगा वो यहाँ पे बताना है, ठीक है। तो ये प्रश्न है आप लोगों के लिए, अगर नहीं बनेगा तो नीचे कमेंट कीजिएगा, अगले वीडियो में मैं कोशिश करूँगा। अगला प्रश्न, एक दुकानदार एक सामग्री के चिन्हित मूल्य पर बीस परसेंट की छूट देता है और बीस अट्ठाईस परसेंट का लाभ कमाता है। यदि वह इसे चिन्हित मूल्य पर बारह परसेंट बारह दशमलव पाँच परसेंट का छूट देता है तो उसका लाभ प्रतिशत क्या होगा। अब देखिए तो यहाँ पर हम सेम फार्मूला वही वाला निकाल लेंगे, अंकित मूल्य वाला, ठीक है। सी पी हम मान लेंगे सौ रुपया इंटू सौ प्लस लाभ, तो अट्ठाईस परसेंट लाभ हो रहा है तो एक सौ अट्ठाईस बटा में बीस परसेंट की छूट दे रहा है तो अस्सी हो जाएगा। एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, आठ आठ एकम आठ, आठ छः अड़तालीस, कितना हो जाएगा एक सौ साठ रुपया। अंकित मूल्य कितना लिख दिया है, ए एम मतलब अंकित मूल्य, उस पर लिख दिया है एक सौ साठ रुपया। अब बोल रहा है कि यदि इसे चिन्हित मूल्य पर यानी अंकित मूल्य पर बारह परसेंट पार्ट के छूट देता है तो एक सौ साठ रुपया पर बारह पॉइंट पाँच का छूट दे देगा तो कितना बचेगा, सतासी दशमलव पाँच प्रतिशत पर माने बेच देगा, ठीक है। तो इंटू आई दशमलव हटेगा तो एक और जीरो आ जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल। और देखिए जब इसको कटाएंगे तो देखिए एक सौ पचहत्तर से पाँच बार में और ये दो से पाँच बार में और ये दो से पाँच बार में, पैंतीस से पाँच बार में, ठीक है। अभी देखिए स्थिति खराब हो रहा है तो दो से दो चार, चार चौके सोलह कट जाएगा, ठीक है। टोटल आ जाएगा कितना, एक सौ चालीस। अब देखिए सौ रुपया का खरीदा था, अब बारह पॉइंट पाँच परसेंट का छूट देने के बाद भी कितना बेच दिया, तो एक सौ चालीस, मतलब सौ रुपया खरीदा, एक सौ साठ रुपया उस पर दाम लिए लिखा, और एक सौ साठ रुपया पे बारह दशमलव पाँच का छूट दे दे रहा है तो बेच रहा है एक सौ चालीस रुपया में। एक सौ चालीस रुपया में बेचेगा तो कितना प्रति कितना प्रतिशत का लाभ होगा, तो चालीस रुपया का लाभ हो रहा है, कितने पे, सौ रुपया पे, तो हंड्रेड से गुणा कर देंगे परसेंटेज आ जाएगा। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन तीन, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए थोड़ा सा आजकल स्थिति भी बहुत ख़राब चल रहा है, थोड़ा मतलब कहने के चलते मैं इस पर वीडियो बना दे रहा हूँ, ठीक है, नहीं तो नहीं बनाता। जैसा कि मैंने कह दिया कि MATH और मतलब ये सब सब सब्जेक्ट का SSC GD का क्लियर करूँगा, उसके लिए मैं बना रहा हूँ, ठीक है। अभी स्थिति ख़राब हो रही है फिर भी मैं बना रहा हूँ। देखिए अगला प्रश्न, एक पार्क का क्षेत्रफल त्रिकोणीय मतलब एक वृत्ताकार पार्क का क्षेत्रफल त्रिकोणीय क्षेत्र का क्षेत्रफल का तीन पाई है, जिसमें भुजाएं बीस, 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 बीस और चौबीस हैं। वृत्ताकार पार्क की परिधि क्या होगी? तो वृत्ताकार ये पार्क है जैसा कि मान लीजिए यहाँ पे, ठीक है, वृत्ताकार हो गया। अब देखिए ये त्रिभुजाकार इसमें मतलब क्या है, त्रिकोणीय क्षेत्र के एक है इसमें, ठीक है, क्षेत्रफल है। तो इसमें देखिए इसमें क्या दिया है, बीस बीस, एक का बीस भुजा, इसका मतलब बीस भुजा, इसका क्या दिया है, चौबीस भुजा दिया है, ठीक है। तो यहाँ से हम जब खींचेंगे लंब तो क्या होगा, दो पार्ट में बांटेगा तो ये क्या हो जाएगा, जैसे तो यहाँ पे त्रिभुज निकलेगा आपको, तो यहाँ चौबीस तो ये क्या हो जाएगा, ये बारह हो जाएगा और ये भी बारह हो जाएगा, ये बीस है तो बीस और बारह दे दिया यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ ये निकाल नहीं लेंगे बड़का भुजा, ठीक है, मतलब लंबाई नहीं निकाल लेंगे, तो ये ऊंचाई क्या हो जाएगा, देखिए एक मतलब ये कि ऐसा ही त्रिभुज तो निकल रहा है ये, ठीक है। तो इसका बीस है, इसका बारह है, तो इसका स्क्वायर करके इसमें घटा देंगे, इसका स्क्वायर घटा देंगे तो चार सौ माइनस एक सौ चौवालीस कर देंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, चार सौ में से एक सौ चौवालीस जाएगा तो दो सौ छप्पन बचेगा, ठीक है। दो सौ छप्पन किसका स्क्वायर होता है, दो सौ छप्पन आपका स्क्वायर होता है आपको, तो दो सौ छप्पन किसका होता है, सोलह का, तो यहाँ पे हो जाएगा सोलह, ठीक है। अब देखिए अब क्या बोल रहा है कि इसका जो है त्रिकोणीय क्षेत्र के क्षेत्रफल, त्रिकोणीय क्षेत्र के क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, एक बटा दो इंटू आधार कितना है बारह इंटू ऊंचाई कितना हो जाएगा, सॉरी आधार चौबीस दिया क्योंकि त्रिकोणीय टोटल हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे चौबीस हो गया आधार, ऊंचाई कितना निकाले यहाँ पे, अभी सोलह निकाले हैं, ठीक है। दो से आठ बार में ये कैंसिल हो जाएगा। त्रिकोणीय क्षेत्रफल बोल क्या रहा था प्रश्न में, त्रिकोणीय क्षेत्रफल का तीन पाई, मतलब का तीन पाई, तीन बटा तीन पाई यहाँ पे, मतलब यहाँ पे क्या कर लेते हैं हम, तीन इंटू बाईस बटा सात कर लेते हैं, ठीक है, बराबर। आगे क्या बोला है, ये किसके बराबर है, तो वृत्ताकार क्षेत्रफल के बराबर है, ठीक है। यहाँ से स्क्वायर कर लेंगे, मतलब पाई आर स्क्वायर हो गया वृत्त का, वृत्ताकार पार्क है तो इसका वृत्ताकार पार्क का स्क्वायर मतलब हम क्षेत्रफल निकाल देंगे, उसके बाद त्रिकोणीय क्षेत्रफल यहाँ निकाल देंगे, तो इसका घर है इसका तीन गुना मतलब तीन पाई गुना, तो तीन पाई से हम गुणा कर दिए, ठीक है। तो पाई का मान होता है जानते हैं कि बाईस बटा सात, यहाँ भी मान लीजिए पाई होता तो पाई से पाई कैंसिल, ठीक है। अब देखिए इधर क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे जब देखेंगे तो अतिरिक्त के चौबीस, यहाँ पे भी चौबीस, इधर स्क्वायर है तो स्क्वायर हट जाएगा अगर, तो ये रूट में आ जाएगा, ठीक है। रूट में चौबीस इंटू चौबीस, तो आर बराबर क्या आ जाएगा, चौबीस आ जाएगा, ठीक है। अब प्रश्न में पूछा है क्या, आर का मान यहाँ से निकाल लिए, तो वृत्ताकार पार्क की परिधि पूछा है, मतलब टू पाई आर, तो टू पाई का मान बाईस बटा में सात, आर का मान कितना हो जाएगा, यहाँ पे आ गया चौबीस, ठीक है। तो आप लोग यहाँ से कर लीजिएगा। तो यहाँ पे जब गुणा करेंगे आप ऊपर ऊपर तो आएगा दस छप्पन बटा में सात, यहाँ पे जब करेंगे तो निकटतम पॉइंट पूछ रहा है, ठीक है। तो जब करेंगे तो आएगा एक सौ पचास पॉइंट, एक सौ पचास पॉइंट आएगा आठ पाँच, ठीक है, मतलब यही सब आएगा। तो इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन एक। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।